हलो आवरीवान टरट विद एम सिंग में मैं मैं सिंग आप सभी का बहुत-बहुत सुवागत करती हूँ हमेशा की तरह सोम वार को मैं आ गई हूँ आपके लिए ट्विन फ्लेम्स की करेंट एनरजी लेकर और आज है फुल मून और फुल मून के साथ साथ आज है लूनर एकलिप्स तो लूनर एकलिप्स की क्या एनरजी का एफेक्ट है ओरॉल ट्विन फ्लेम्स के उपर साथी साथ फुल मून की एनरजी का कैसा एफेक्ट रहेगा और साथी साथ ओरॉल एनरजी जो शिफ्ट हो रह पहले ही एनरजी को भाप लेती हैं, ये उनके अंदर एक by birth, एक inborn quality होती है, कुछ होने वाला है, उन्हें पहले से अभास हो जाता है, कुछ अच्छा होने वाला है, उन्हें अभास हो जाएगा, कुछ गलत होने वाला है, उन्हें अभास हो जाएगा, अगर मदर गाया की एन मदर गाया बहुत पीडित हैं तो यहां पर उन्हें आभास हो जाता है कि धर्ती पर कुछ अनहोनी होने वाली है। तो ट्विन फ्लेम एनर्जी पर ग्रहन का, फुल मून का, न्यू मून का, अर्थ पर होने वाले हर शिफ्ट का असर होता है और सबसे पहले होता है। उनकी एनर्जी पहले सफर करती है, बाद में बाकी लोगों तक वो चीज़ें पहुँचती है। तो ये एनर्जी मैं जो बताने वाली हूँ, ये DM और DF दोनों के लिए होगी, क्योंकि आज हो ली थी, मैं भी busy थी, मेरे घर में बहुत guest आते हैं गाई, सबके घर में आते होंगे, तो इस वज़़े से reading late post हो रही है, तो ये मत कहिएगा कि मैं मित्ता late क्यूं, मैंने post कर द देखें, चाहें कल सुबह देख लें, ठीक है, सो शुरू करते हैं guys, देखते हैं, ग्रहन का effect, DF की एनर्जी पर किस तरह पढ़ रहा है, पहले collectively DF की एनर्जी देखेंगे, lovers with the star, DF की एनर्जी, अब कोई new है, अगर इस channel पर या उसे नहीं पता कि twin flame journey क्या है, DM क्या है, DF क्या है, kindly follow my playlist, playlist में twin flame करके एक playlist है, जिसमें बहुत सारी videos हैं, और पूरी twin flame journey आपको समझ में आ जाएगी, go through हो यह आराम आराम से, जब भी आपके पास समय हो, DF की energy, bottom of the deck we have queen of cups, जो की जन्म से दधिकार है DF का, हमेशा queen of cups की energy में रहना उन्हें अच्छा भी लगता है, उनकी vibes ही ऐसी होती है, तो guys, यहाँ पर आपकी energy में सबसे पहला जो energy shift में नजर आ रहा है, वो यह कि आपके कार्मिक्स काफी हद तक release हो चुके हैं, आप में से बहुत सारी ऐसी DF energy में हैं, चाहे male body में, female body में, जिनके कार्मिक्स release हो चुके हैं, कर्मा almost clear हो चुका है, या कार्मिक cycle आप इस वक्त face कर रहे हो, अगर आप अभी भी कार्मिक cycles में stuck हो तो यह trigger का time है, आपको कोई नो कोई heavy trigger मिलने वाला है, और यह trigger कब मिलने वाला है, इस चंदर ग्रहन से लेकर जो सूरे ग्रहन आने वाला है, उसके बीच में या उसके आसपास आपको यह trigger मिल सकता है, बड़े level का trigger हो सकत है, तो तयार रहिएगा, इसके अलावा, जो DM energy में आपके person है, उनकी energy अभी हम देखेंगे, बट DM के लिए जो लोग waiting energy में है, कि मेरा DM आएगा या आएगी, मुझे commitment देगा या देगी, hopeful है, lover की energy है, आप अगर waiting पर हैं, आप अगर अपने life purpose से हटकर, अगर आप सिर्फ wait कर रहे हैं, या कर रही हैं, अगर आप इस journey को एक mission ना लेकर, आप सिर्फ romantic journey समझ रहे हैं, तो यह आपके लिए warning है, यहाँ पर आप अपनी ही journey को delay कर रहे हैं, कई लोग बोलते हैं कि मैम हम twin flame journey में हैं, बट हमें नहीं पता कि हमारा purpose क्या है, तो possibility हो सकती है कि आप twin flame journey में ना होकर, कार्मिक या soulmate connection में हो सकते हैं, क्योंकि जब आप twin flame journey में होते हैं, तो जब आप पैदा होते हैं, तभी से आपका, जो mind है, वो आपके divine purpose की तरफ लगा होता है, पैदा होने के बाद, जब आप 5 साल के होते हैं, जब आप बोलना शुरू करते हैं, तो आप अपने purpose को बता देते हैं, अपने parents को, कि मैं बड़ा होकर ये बनूँगी, या वो करूँगा, या वो करूँगी, वो लोग भी शौक हो जाते हैं, कि ये बच्चा ना doctor बोलता है, ना engineer बोलता है, ना teacher बोलता है, ये क्या बता रहा है, ये क्या करना चाहता है, उनकी जो soul purpose होते है उनको बच्चपन से ही, उनके mind में भरी जाती है, पात साल से जब वो 15 साल के होते हैं, अपना 12th clear करने के बाद, वो अपने soul purpose की तरफ अपने आप बढ़ जाते हैं, और जो व्यक्ति, बहुत जादा मुहमाया में ग्रसित हो जाता है, twin flame connection में, अगर वो बहुत जादा 3D की बढ़ जाता है, मतलब भगवान ही इस जर्नी को चलाते हैं, तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आप इस जर्नी को चला रहे हैं, आप अपने आपको inner work करके, improve करके चला लेंगे, या आप कुछ इसमें कोई courses करके चला लेंगे, तो ऐसा नहीं है, इस जर्नी को सिर्फ divine चला ठीक है, तपना पढ़ता है इस जर्नी में, तो ये सिर्फ एक romantic connection नहीं है, ये romantic connection सबसे deepest romantic connection के साथ साथ, ये सबसे जादा purposeful connection है, spiritual connection है, तो इस connection को कुछ लोग सिर्फ romantic जर्नी तक ही सीमित रखे है कि मेरा DM message कब करेगा, या मेरी DF कब contact करेगी, तो इस से बाहर निकल ये, वर अगर आप twin flame connection में हैं, तो courageous decisions लीजे, अपने आपको balance कीजे, balance कैसे करना है, इस पर भी मैंने वीडियो बनाई होई है, playlist पे है, masculine and feminine energy कैसे balance करना है, balance होने के बाद आप अपने purpose पे और fast pace में लग सकते हैं, जब तक आप balance नहीं है, आप अपने purpose पे भी fully focused नहीं हो पाएंगे यहाँ पर कुछ DF की health problem भी होगी, health problem में सबसे पहले तो throat chakra पे effect आएगा, collective energy है यह, throat chakra के साथ साथ आपके solar plexus पे effect आएगा, आपकी skin पे effect आएगा, even कुछ DF की eyes पे भी effect आ सकता है, skin पे किसी तरह की itching होना, skin पे rashes होना, बहुत ज़ादा आपको irritation होना, especially face area में, इस तरह की problems आपको face करनी पड़ेगी, आपके जो lunch या dinner हैं, वो भी आप skip कर सकते हो, बहुत ज़ादा आपके diet में भी changes आएंगे, हो सकता है, suddenly आप बहुत ज़ादा light food खाना शुरू कर दो, fruit diet लेने लगो, fasting करने लगो, इस तरह की भी vibes हो सकती है, क्योंकि जब भी ग्रहन ओन की energy होत होती है, तो DF की body swell करने लगती है, ऐसी situation में ज़ादा तर अपने आप जो routine है, वो maintain करने लगते है, divine आपको fruit diet पर रखना, light भोजन पर रखना, बहुत ज़ादा salt intake ना करना, बहुत ज़ादा sugar intake ना करना, बहुत ज़ादा oil intake ना करना, इस तरह की vibes होंगी DF energy की, plus queen of cups की energy है with moon तो यहाँ moon emotions को तो भड़काता ही है, तो यहाँ definitely आप अंदर से बहुत ज़ादा emotional feel कर सकते हो, बहुत ज़ादा अपने DM को लेकर, देखते हैं, DM की energy over and all, divine, masculines की energy, जय हुशव शक्ती, DM की energy, collectively, bottom of the deck we have magician, overall energy we have seven of cups, ज़ादा तर DM, ऐसा लग रहा है, divine guidance को follow कर रहे, we have Harufin with the sun, divine की तरफ से इनको vivid dreams आ रहे हैं, divine की तरफ से इनको कुछ guidance दी जा रही है, किसी न किसी गुरू को यह भी follow कर रहे हैं, हो सकता है यह आप से share करें, हो सकता है चुपा कर रखें, किसी न किसी गुरू या guide को यह भी follow कर रहे हैं, इनके सामने भी suddenly कोई वीडियो पॉप अप हो रही है जिससे इनको कही न कहीं कुछ न कुछ guidance मिल रही है इसके अलाबा कुछ DM अगर unmarried हैं अभी तक तो unmarried DM की energy ऐसी है जैसे इनकी family इनके लिए रिष्ट्य देख रही है इनको कोई family से soul shock या trigger मिल सकता है अगर married DM है तो यहाँ इनकी married life में कुछ emotional disturbances आपको देखने मिलेंगे चंद्रगरहन से सूरेगरहन के बीच में या सूरेगरहन के आसपास especially ये energy बहुत badly effect करेगी आपके DM की energy पे अगर आपके DM की life में कोई third party नहीं है इनके career पे या इनके उपर किसी तरह का blame लग सकता है यहाँ पर emotional energy बहुत strong है confusion वाली energy है खुद को balance करने की बहुत कोशिश कर रहे हैं इनके name, fame, recognition, इनकी stability, इनके finances पर badly effect नजर आ रहा है चंदर ग्रहंट से सूरे ग्रहंट के बीच में आपको लेकर missing energy बहुत strong है किसी तरह का gesture आपकी तरफ या तो हो चुका है या होने वाला है ये vibes यहाँ पर नजर आ रहे हैं बहुत सारे DM आपको बहुत spiritual work करते हुए भी नजर आएंगे maybe meditation, yoga, साधना या किसी spiritual places पे आपको नजर आ सकते हैं let's check कि अगर आप no contact situation में है तो आपके DM की तरफ से call messages कब तक receive हो सकते हैं आपको DF को DM की तरफ से immediate action क्या receive हो सकता है angels chariot की energy है bottom of the deck with two of cups union vibes तो आपके person देखिए definitely आपकी तरफ return आना चाहते हैं और आएंगे भी आपके लिए जो number important है वो है 5 अगर आ चुके हैं तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं आए हैं तो यहाँ 5 days के अंदर 5 hours के अंदर 23 hours के अंदर या 50 hours के अंदर यह energy आपसे resonate कर सकती है जो energy मैंने DM की बताई है वो भी 5 days के अंदर की रहेगी timeless reading है जब भी आपके सामने आएगी यह energy resonate करेगी mother universe आपके साथ है mother universe आपको और आपके DM को protect कर रहे हैं साथ ही साथ इनके life में अगर यह egoistic है या किसी तरह का इनके अंदर बहुत ज़ादा authoritative energy है तो यहाँ पर कुछ karmic triggers इनको balance करेंगे इनका जो भी authoritative nature रहा होगा past में बहुत ज़ादा logic बहुत ज़ादा और इस full moon के बाद especially 5 days के अंदर 5 hours के अंदर या 23 hours के अंदर union हो सकता है तो यह दी गाई आज की reading थैंक यू सो माच टेक यू बाबाई